अभी हाल ही में हॉस्पिटल्स में आग लगने की दो घटनाएँ हमारे सामने आई हैं। एक घटना है आंध्र प्रदेश से संबंधित और दूसरी घटना है गुजरात से संबंधित। तो इसी संबंध में इस editorial में हम चर्चा करने वाले हैं कि ये जो हॉस्पिटल्स में आग लगने की घटनाएँ हैं ये बहुत ही दुखद घटनाएँ हैं और क्यों ये घटनाएँ हो रही हैं कि भाई क्या सुरक्षा के कमी है वहाँ पर, इसके अलावा हमारा क्या दायित्व बनता है, सरकार का क्या दायित्व बनता है, हॉस्पिटल से जुड़ी हुई जो अथॉरिटीज़ हैं उनका क्या दायित्व बनता है, इसी से संबंधित चर्चा हम इस editorial में करने वाले हैं। Hospitals afire, afire का मतलब होता है जलती हुई अवस्था में होना, है ना। तो ये हॉस्पिटल्स के लिए कहा गया है जिन हॉस्पिटल्स में आग लगी। Health care centres lack, lack का मतलब होता है कमी होना। फायर सेफ्टी कि हेल्थ केयर सेंटर्स, ये हॉस्पिटल्स में जो भी हेल्थ केयर सेंटर्स होते हैं उनमें क्या है कि जो फायर सेफ्टी, आग से जुड़ी हुई जो सुरक्षा संबंधित जो इंतज-, इंतजाम होने चाहिए ना, उनकी कमी होती है। क्यों? Because governments pay lip service to regulation. Regulation का मतलब होता है नियंत्रित करना, किसी चीज़ को कंट्रोल में करना। गवर्नमेंट पे लिप सर्विस, देखो क्या मतलब होता है इसका, pay lip service. Pay lip service का मतलब होता है यह दिखाना कि आप किसी चीज़ को सपोर्ट करते हो लेकिन वास्तव में उसके लिए कुछ न करना। देखो किस तरह से बनी है ये ईडियम पे लिप सर्विस। इसको इस तरह से समझना जैसे कि जब चुनाव होते हैं, चुनाव के दौरान नेता जो है अपने होठों को हिला हिला कर, है ना, अपने होठों को हिलाकर काफ़ी सारे वादे करते हैं लेकिन वास्तव में जनता के लिए कुछ नहीं करते, उसको बोला जाता है पे लिप सर्विस, है ना। यानी कि एक तरीके से बस झूठी हमदर्दी दिखाना, एक तरीके से झूठा ढोंग करना, एक तरीके से पाखंडीपूर्ण आचरण, पाखंडपूर्ण आचरण करना, उसको कहा जाता है पे लिप सर्विस। तो यहाँ क्या लिखा हुआ है, यहाँ editorial कहना चाह रहा है कि भाई ये जो हेल्थ केयर सेंटर्स हैं इनमें जो फायर सेफ्टी से संबंधित जो सुरक्षा के इंतजाम होने चाहिए उनकी कमी होती है। वो इसलिए होती है कि सरकार को जो रेगुले सरकार को एक तरीके से जो कंट्रोल करना चाहिए ना इन हॉस्पिटल्स पे, अच्छी तरह से देखना चाहिए कि हाँ भाई किस हॉस्पिटल में फायर सेफ्टी के उपकरण हैं, किस में नहीं है, तो सरकार अपनी भूमिका को ठीक तरह से अदा नहीं करती। ये editorial बात करना चाहता है। सरकार बस झूठा दिखावा करती है नाम मात्र का कि हाँ हम देख रहे हैं हॉस्पिटल्स को, लेकिन एक्चुअल में होता क्या है, लिप सर्विस होती है वो। आगे देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये पे लिप सर्विस, है ना, अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है idiom. The shocking deaths of at least, shocking मतलब बहुत ही ज़्यादा चौंकाने वाली घटना है। The shocking deaths of at least 19 people की जो है 19 लोग मारे गए हैं in special facilities for COVID nineteen management in Vijayawada. तो एक घटना है विजयवाड़ा की, वहाँ पर क्या किया गया था, एक सेंटर बनाया गया था, एक खास सेंटर कोविड नाइन्टीन के मरीजों के लिए, तो वहाँ पर एक आग लगी। दूसरी घटना हुई अहमदाबाद में, Have expose, तो ये जो दोनों घटनाएँ हैं, है ना, हैव एक्सपोज्ड, तो इन घटनाओं के माध्यम से ये जो मृत्युएँ हमें देखने को मिली, इन्होंने खुलासा कर दिया है ना। एक्सपोज का मतलब है खुलासा कर देना। द डीप रॉट, रॉट का मतलब है कमी, किसी स्टैंडर्ड में कमी आती है ना, है ना। Have expose the deep rot in regulatory process for institutional and commercial building safety. तो इन घटनाओं ने, ये जो मृत्यु लोगों की हुई है, इन मृत्यु ने इस बात का खुलासा कर दिया है कि एक बहुत गहरी कमी है, द डीप रॉट, है ना, रॉट का मतलब है बहुत ही गहरी कमी है in regulatory process. Regulatory process का मतलब है कि भाई ये जो विभिन्न बिल्डिंग्स बनाई जाती हैं ना इंस्टीट्यूशंस के लिए, हॉस्पिटल्स के लिए या फिर अन्य व्यापारिक स्तर पर जो बिल्डिंग बनाई जाती है, उनमें सुरक्षा के लिहाज से जो एहतियात बरते जाने चाहिए वे एहतियात दिखाई नहीं देते हैं ना। जो रेगुलेट, जो रेगुलेशन होता है ना कि भाई किसी भी हॉस्पिटल को या फिर किसी भी बिल्डिंग को जब मान्यता दी जाती है तो उस मान्यता देने के लिए जो एक पूरी प्रक्रिया अपनाई जाती है ना, यानी कि उस प्रक्रिया में गड़बड़ है, उस प्रक्रिया में कमी है, ये हमारे सामने बिल्कुल स्पष्ट हो गया है इन अभी हाल ही की घटनाओं के माध्यम से। आगे देखते हैं वाइल। अब ये देखो वाइल से जब सेंटेंस शुरू होता है ना तो इसमें क्या है, दो सेंटेंस जोड़े जाते हैं कि एक और तो ऐसा हुआ, जबकि एक और तो हम ये देखते हैं, दूसरी ओर ये हुआ। वाइल 11 डाइड इन आंध्र प्रदेश, है ना, तो ये विजयवाड़ा में while 11 died in Andhra Pradesh, जबकि 11 लोग आंध्र प्रदेश में मारे गए हैं ना, इंसिडेंट है ना कि यानी कि ये जो आग की घटना हुई इसमें 11 लोग तो आंध्र प्रदेश में जो है मारे गए। वेयर, जहां पर कि a hotel had been taken over by a private hospital. Andhra Pradesh में क्या हुआ था कि एक प्राइवेट हॉस्पिटल था, उस प्राइवेट हॉस्पिटल ने एक होटल को लिया हुआ था, है ना। A hotel had been take over. Take over का मतलब है आप जब आप अपने कंट्रोल में किसी चीज़ को लेते हो ना, आप अपनी जिम्मेदारी में किसी चीज़ को ले लेते हो ना, तो उसको बोलते हैं टेक ओवर, है ना, संभालना। तो आंध्र प्रदेश में क्या हुआ था, एक होटल को प्राइवेट हॉस्पिटल के द्वारा लिया गया था टू रन एक कोविड नाइन्टीन केयर सेंटर। और किस क्यों लिया गया था उस होटल को प्राइवेट हॉस्पिटल के द्वारा? कोविड नाइन्टीन केयर सेंटर को चलाने के लिए। यानी कि हो सकता है, हो सकता है कि ये जो हॉस्पिटल है उसमें जगह ना हो, तो हॉस्पिटल ने क्या किया, एक होटल को जो है एक तरीके से आप कह सकते हो कि लिया और वहां पर वे क्या कर रहे थे, कोविड नाइन्टीन सेंटर चला रहे थे। Nine patients perished in the blaze. Blaze का मतलब यही होता है ना, ज्वाला, लपट। नाइन पेशेंट, तो ग्यारह लोग तो इधर मारे गए आंध्र प्रदेश में, दूसरी ओर हमें क्या देखने को मिला, नाइन पेशेंट्स पेरिश्ड। पेरिश का मतलब होता है समाप्त हो जाना, है ना, मर जाना। Nine patients perished in the blaze in a Gujarat hospital intensive care unit, care unit ICU. तो एक तरफ तो हमें देखने को मिला कि आंध्र प्रदेश में हुई घटना जहां ग्यारह लोगों की जान चली गई, दूसरी ओर क्या हुआ, नो पेशेंट्स है ना, जो कि नो पेशेंट जो है उनकी मृत्यु हो गई, वे समाप्त हो गए आग की लपट में। कहाँ हुई ये घटना, गुजरात के हॉस्पिटल के आईसीयू में ये घटना हुई।
These ghastly, ghastly का मतलब होता है भयानक। These ghastly incidents की ये जो भयानक घटनाएं हमें देखने को मिली, विच क्लेम्ड, क्लेम्ड का मतलब है यहाँ पे ले लेना, यानी कि इन भयानक घटनाओं जिन्होंने कि ले ली, क्या ले ली इन घटनाओं ने, द लाइव्स ऑफ दोज, उन लोगों की जान ले ली, हु वर गेटिंग ट्रीटमेंट, जो कि अपना इलाज करवा रहे थे, और रिकवरिंग या फिर स्वास्थ्य लाभ प्राप्त कर रहे थे, फ्रॉम एन इन्फेक्शन, है ना, कि कोविड नाइन्टीन के इन्फेक्शन से, कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से जो रिकवर कर रहे थे, इन सपोज्डली सिक्योर कंडीशंस। सपोज्डली है ना, सपोज्डली का मतलब होता है जिसके बारे में माना जा रहा है या जिसके बारे में माना जा रहा था। सपोज्डली सिक्योर कंडीशंस यानी कि इन हॉस्पिटल्स में, जिन हॉस्पिटल्स में इन पेशेंट्स की मृत्यु हो गई, उन हॉस्पिटल्स के बारे में ऐसा माना जा रहा था कि भाई इन लोगों का इलाज जो है बहुत ही सुरक्षित हालातों में हो रहा है। सिक्योर कंडीशंस का मतलब है कि बहुत ही सुरक्षित कंडीशंस में इनका इनका इलाज चल रहा है, ऐसा माना जा रहा था, उसको कहा जाता है सपोजली, ना, सपोजली सिक्योर कंडीशंस। ले बेयर, तो ये जो घटनाएं हुई, ये घटनाएं इस बात का खुलासा करती हैं। ले बेयर का मतलब होता है खुलासा कर देना, बिल्कुल साफ कर देना, स्पष्ट कर देना आपके सामने, है ना। तो ये घटनाएं जो है ले बेयर, ये घटनाएं जो है इस बात का खुलासा करती हैं। किस बात का? The lack of preparedness. Preparedness का मतलब होता है बिल्कुल तैयार होना, किसी चीज़ से निपटने के लिए तैयार होना, उसको कहा जाता है प्रिपेयर्डनेस। कि द लेक ऑफ प्रिपेयर्डनेस, तो इन घट ये जो घटनाएं हुई, ये घटनाएं बताती हैं कि तैयारी का अभाव था अमोंग स्टेट्स, विभिन्न राज्यों के बीच में, to manage the expanding pandemic. Expanding का मतलब है फैलता हुआ या फिर फैलती हुई, एक्सपेंडिंग पेंडेमिक, पेंडेमिक का मतलब है वैश्विक महामारी, कि यह जो फैलती हुई वैश्विक महामारी है इसको कंट्रोल करने के लिए जो है हमारे पास विभिन्न राज्य जो हैं उनके पास जो है तैयारी का अभाव है। यह बात इन घटनाओं के होने से स्पष्ट हो गई। इसके अलावा और क्या बात स्पष्ट हो गई? And hasty contracting procedure. Hasty का मतलब होता है जल्दबाजी में, है ना, जल्दबाजी से संबंधित है ना, जब आप कोई काम जल्दबाजी में करते हो ना, ढंग से सोचते विचारते नहीं हो, तब हम प्रयोग करते हैं शब्द हेस्टी। कॉन्ट्रैक्टिंग, कॉन्ट्रैक्टिंग का मतलब है कमी आना, प्रोसीजर्स का मतलब है प्रक्रिया, यानी कि हमें जो प्रक्रिया, यानी कि ये जो घटनाएं हुई, ये जो ये जो घटनाएं हुई, इन घटनाओं से निपटने के लिए जो प्रक्रियाएं होती हैं, वे प्रक्रियाएं क्या है, वे उन प्रक्रियाओं को जो है जिस तरह से अपनाना चाहिए था उस तरह से नहीं अपनाया गया, बहुत ही जल्दबाज जल्दबाजी हमें देखने को मिली है ना। कॉन्ट्रैक्टिंग का मतलब है कमी आना, यानी कि प्रॉपर प्रक्रिया का पालन नहीं किया गया। ये editorial जो है बात करता है, हमारी तैयारी में जो है कमी थी, हमारी प्रिपेयर्डनेस में कमी थी। आगे देखते हैं। In a familiar pattern, in a familiar pattern, एक चिर परिचित स्वरूप है ना, इन ए फैमिलियर पैटर्न का मतलब है कि भाई ऐसा पैटर्न जब बार बार दिखाई देता है ना कि भाई ऐसी घटनाएं बार बार होती रहे, तो क्या कहेंगे हम कि ये तो फैमिलियर पैटर्न है, इसी अंदाज में घटनाएं होती रहती हैं। In a familiar pattern civic and fire authorities who were expected, ठीक है ये घटनाएं तो हुई, लेकिन एक और आगे editorial क्या बात करता है, सिविक एंड फायर अथॉरिटीज़, यानी कि कुछ नागरिक या फिर वे फायर अथॉरिटीज़ जिनका ये दायित्व था कि वे क्या करते हैं, इस घटना को सीरियसली लेते हैं, इस घटना को रोकने का प्रयास करते। हु वर एक्सपेक्टेड, जिनसे की उम्मीद की गई थी, यानी कि नागरिक और फायर अथॉरिटीज़ जिनसे की उम्मीद की गई थी, जिनसे ये उम्मीद थी, जिनसे ये आशा थी, टू मॉनिटर, मॉनिटर का मतलब होता है निगरानी करना, the safety of such buildings. देखो भाई ये जो बिल्डिंग्स होती हैं है ना, कि विभिन्न जो कॉमर्शियल बिल्डिंग्स होती हैं या फिर ये जो हॉस्पिटल्स की बिल्डिंग होती है, तो इनमें प्रॉपर जो है एक तरीके से फायर सेफ्टी के इंतजाम हैं या नहीं है, ये देखने का दायित्व किनका है? ये देखने का दायित्व है नागरिकों का, ये देखने का दायित्व है फायर अथॉरिटीज़ का। तो ये जो फायर अथॉरिटीज़ थी इन्होंने भी अपनी भूमिका ठीक तरह से नहीं निभाई। ये editorial बात करना चाहता है कि भाई फायर अथॉरिटीज़ से ऐसी एक्सपेक्ट फायर अथॉरिटीज़ से ऐसी एक्सपेक्टेशंस थी कि वे जो है निगरानी करें। किस चीज़ की निगरानी करें? The safety of such buildings, कि भाई ये जो बिल्डिंग्स हैं इनमें क्या सुरक्षा के इंतजाम हैं। हैव सॉट टू, सॉट का मतलब है चाहना, सीख की सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म होती है सॉट, सॉट का मतलब है चाहना। Have sought to pin responsibility, pin responsibility का मतलब होता है उत्तरदायित्व या फिर जिम्मेदारी को किसी के ऊपर मढ़ देना, है ना, कि अपनी जिम्मेदारी को किसी के ऊपर टाल देना। तो ये जो फायर अथॉरिटीज़ हैं जिनको कि चेक करना चाहिए था बिल्डिंग्स में फायर सेफ्टी, इन्होंने क्या किया, जिम्मेदारी को जो है किसी के ऊपर टाल दिया। Have sought to pin responsibilities for the carnage, carnage का मतलब है हत्याकांड, है ना, ये जो नरसंहार लोगों का हुआ, ये जो लोगों की जानें चली गई है ना, on the owners of the properties, कि ये यानी कि ये जो बिल्डिंग जिनकी प्रॉपर्टी है ना, तो यानी कि जो मालिक हैं इन बिल्डिंग्स के, उन मालिक पर रिस्पॉन्सिबिलिटी को टालने की कोशिश की। किन्होंने? फायर अथॉरिटीज़ ने। जबकि करना क्या चाहिए था फायर अथॉरिटीज़ को? फायर अथॉरिटीज़ के, फायर अथॉरिटीज़ को करना ये चाहिए था कि अपने ऊपर जिम्मेदारी लेनी थी और इन बिल्डिंग्स की प्रॉपर तरीके से निगरानी करनी थी। लेकिन किया क्या इन फायर अथॉरिटीज़ ने? इन फायर अथॉरिटीज़ ने ये किया कि बिल्डिंग्स के जो ऑनर थे उनके ऊपर जिम्मेदारी को टाल दिया। आगे देखते हैं, they are being held responsible for failure to obtain a no objection certificate. तो ये जो बिल्डिंग्स हैं, जिनके ये जो बिल्डिंग्स के मालिक हैं, उनको दोषी ठहराया जा रहा है। They are being held responsible, उनको जिम्मेदार ठहराया जा रहा है असफलता के लिए, यानी कि ये जो बिल्डिंग्स के मालिक हैं इनसे कहा जा रहा है कि भाई आप असफल रहे। किस चीज़ में असफल रहे? आपको एक नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट प्राप्त करना था, आपको एक नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट प्राप्त करना था। कुल मिला के भाई आपको ये एक, आपके पास एक सर्टिफिकेट होना चाहिए था कि हाँ हमारी बिल्डिंग पूरी तरीके से सुरक्षित है, कि हाँ हमारी बिल्डिंग में आग से निपटने के पूरे उपाय हैं। तो ये ये जो है आरोप उनके ऊपर लगाया जा रहा है। In the case of the hotel turned COVID nineteen care centre, और अगर हम उस, अगर हम इसकी बात करें किसकी, कि जहां पर एक होटल को कोविड नाइन्टीन केयर सेंटर में बदल दिया गया था, है ना, उसकी, उस बिल्डिंग की अगर हम बात करें, in the case of the, है ना, इस केस की अगर हम बात करें, किस केस की, कि जहां पर एक होटल को कोविड नाइन्टीन केयर सेंटर में बदल दिया, बदल दिया गया था, तो वहां पर क्या किया जा रहा है, carrying out electrical upgrades for safety. वहां पर वे जो होटल के मालिक हैं उनके ऊपर ये आरोप लगाया जा रहा है कि carrying out, carrying, carry out का मतलब होता है अंजाम देना, इलेक्ट्रिकल अपग्रेड्स फॉर सेफ्टी। तो वहाँ पर ये जो होटल से जुड़े हुए होटल, यानी कि जिन लोगों की होटल है ना, होटल के जो मालिक हैं, उनके ऊपर ये आरोप लगाया जा रहा है कि भाई आपको इलेक्ट्रिकल अपग्रेड्स फॉर सेफ्टी, सुरक्षा से संबंधित ये जो इलेक्ट्रिकल अपग्रेड्स हैं वो करने चाहिए थे, उनको अंजाम देना चाहिए था, तो इलेक्ट्रिकल अपग्रेड्स जो है आपने नहीं किए, है ना। तो ये इस तरह से जो है मामले को जो है एक तरीके से जिम्मेदारियों को टाला जा रहा है। This is clearly untenable. Untenable का मतलब होता है असमर्थनीय। तो ये जो हमें देखने को मिल रहा है ना कि हर व्यक्ति या हर व्यक्ति जो है एक तरीके से पल्ला झाड़ता हुआ नजर आ रहा है ना, ये उसके ऊपर आरोप लगा रहा है, वो उसके ऊपर आरोप लगा रहा है, यानी कि हर व्यक्ति जिम्मेदारी से बचता हुआ नजर आ रहा है, हर संस्था जो है जिम्मेदारी से बचती हुई नजर आ रही है। दिस इज क्लियरली अनटेनेबल. तो एडिटोरियल बात करता है कि यह असमर्थनीय है, ये जो कुछ हमें देखने को मिल रहा है यह ठीक नहीं है, यह असमर्थनीय है। This is clearly untenable. क्यों? जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा, as the Supreme Court of India observe, observe का मतलब है देखा, जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ने देखा, क्या देखा सुप्रीम कोर्ट ने? About a decade ago, decade का मतलब होता है दस वर्षों का समय, डिकेड का मतलब होता है दशक, एक दशक पहले सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था, सुप्रीम कोर्ट ने क्या देखा था? In the Uphaar cinema fire tragedy case in Delhi, Delhi में एक दशक पहले क्या हुआ था, ये जो उपहार सिनेमा है वहाँ पर एक जो है भयानक आग हादसा हुआ था, यानी कि उपहार सिनेमा में आग लगी थी। तो उस दौरान सुप्रीम कोर्ट ने कुछ बातें कही थी। क्या बातें कही थी सुप्रीम कोर्ट ने उस दौरान? पुलिंग अप, पुल अप का मतलब होता है खिंचाई करना, है ना, खिंचाई करना, डांट लगाना। Pulling up authorities including the union home ministry for abdicate. Abdicate का मतलब होता है त्यागना, एब्डिकेटिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो उस दौरान सुप्रीम कोर्ट ने जो है बड़ी खिंचाई की थी, है ना, सभी अथॉरिटीज़ की, जो भी उपहार सिनेमा से संबंधित जो भी अथॉरिटीज़ हैं उन सभी अथॉरिटीज़ की खिंचाई की थी कि भाई ये इतनी बड़ी दुर्घटना हुई कैसे, इंक्लूडिंग द होम मिनिस्ट्री, यानी कि जो गृह मंत्रालय है इसको भी सुप्रीम कोर्ट ने डांट लगाई थी। क्यों सुप्रीम कोर्ट ने यूनियन होम मिनिस्ट्री की खिंचाई की थी? For abdicating responsibility, abdicating responsibility कि भाई यूनियन होम मिनिस्ट्री नजर आई थी, उपहार सिनेमा हत्याकांड हुआ था ना, अपनी जिम्मेदारी को त्यागते हुए, है ना, कि भाई सुप्रीम कोर्ट ने यूनियन होम मिनिस्ट्री से कहा था, सुप्रीम कोर्ट ने केंद्रीय गृह मंत्रालय से कहा था कि भाई आप अपनी जिम्मेदारी को नहीं त्याग सकते, हैं ना, फॉर एब्डिकेटिंग, एब्डिकेटिंग का मतलब है त्यागना, responsibility, and passing the buck. अब ये देखो ये जो शब्द आया ना ये भी बहुत इंपॉर्टेंट ईडियम है, पास द बक। ये पहली ईडियम आई थी पे लिप सर्विस, दूसरी ईडियम आई है ये pass the buck. Pass the buck का मतलब होता है टालना, है ना, जिम्मेदारी को टालना, उसको कहा जाता है pass the buck on to the management of the institution. तो देखो यूनियन होम मिनिस्ट्री ने क्या कहा था, ये जो घटना हुई थी ना उपहार सिनेमा में, तो यूनियन होम मिनिस्ट्री ने अपनी जिम्मेदारी को टाल के क्या कर दिया था, यूनियन होम मिनिस्ट्री ने कहा था कि ये जो उपहार सिनेमा हत्या का, ये उपहार सिनेमा आग अग्निकांड जो हुआ है इसमें जिम्मेदार कौन है, ये इंस्टीट्यूशन जिम्मेदार है, है ना, on the management of institution, कि भाई ये जो इंस्टीट्यूशन है इस इंस्टीट्यूशन के का जो प्रबंध करने वाले लोग हैं, जो मैनेजमेंट डिपार्टमेंट है वो जिम्मेदार है। तो इस बात के लिए जो है सुप्रीम कोर्ट ने यूनियन होम मिनिस्ट्री की खिंचाई की थी। In the Ahmedabad ICU blaze, कि अहमदाबाद में, गुजरात में ये जो आप कह सकते हो कि ये जो आईसीयू में ये जो आग की घटना हुई, पेशेंट्स एक्सपेक्टेड द इंस्टीट्यूशन, वहाँ पर गुजरात में अहमदाबाद में जिस अस्पताल में घटना हुई वहाँ पर जो है मरीजों ने ये उम्मीद की थी, patients expected the institution to offer the highest levels of safety, to offer, to offer the highest levels of safety. तो अहमदाबाद में जिस अस्पताल में ये घटना हुई वहाँ पर मरीजों ने ये उम्मीद की थी, क्या उम्मीद की थी कि भाई जो इंस्टीट्यूशन है या जो हॉस्पिटल है वह हमें सर्वोच्च दर्जे की जो है सेफ्टी उपलब्ध कराएगा, है ना, to offer the highest level of safety. But लेकिन हुआ क्या, सफर्ड, लेकिन यह जो पेशेंट्स थे इनको जो है सफ़र करना पड़ा, इनको झेलना पड़ा। As it was ill equipped, ill equipped का मतलब है समुचित संसाधन न होना। इल इक्विप्ड का मतलब होता है कि जो आपके पास प्रॉपर इक्विपमेंट होने चाहिए ना, वो प्रॉपर इक्विपमेंट ना होना, है ना, समुचित संसाधन होना। As it was ill equipped to fight a fire. लेकिन यह जो अहमदाबाद का हॉस्पिटल था वह आग से निपटने में पूरी तरीके से सक्षम नहीं था, परिणाम स्वरूप उसका नतीजा मरीजों को भुगतना पड़ा। आगे देखते हैं।
Safety regulation of buildings used for health care delivery is a subset of the overall need to regulate hospitals. देखो editorial बात करता है कि भाई जो भी हॉस्पिटल्स होते हैं उन हॉस्पिटल्स को रेगुलेट किया जाना चाहिए, है ना, उन हॉस्पिटल्स को कंट्रोल किया जाना चाहिए, यानी कि उन हॉस्पिटल्स में देखा जाना चाहिए चारों तरफ से, है ना, हर बात को देखा जाना चाहिए कि वहाँ पर जो है प्रॉपर सफाई हो रही है या नहीं हो रही है, वहाँ पर प्रॉपर जो है एक तरीके से आग से निपटने के इंतजाम हैं या नहीं है, वहाँ पर प्रॉपर पार्किंग है या नहीं है, यानी कि काफ़ी सारी चीज़ों को ध्यान में रखकर हॉस्पिटल को सर्टिफिकेट दिया जाना चाहिए। तो ये जो आग से संबंधित बात है ना, सेफ्टी रेगुलेशन, सुरक्षा संबंधित जो रेगुलेशन है, यह एक हिस्सा है। Safety regulation of buildings used for health care delivery is a subset. Subset का मतलब है कि भाई काफ़ी सारे नियम कानून हैं हॉस्पिटल्स के लिए, उन्हीं का एक छोटा सा हिस्सा है ये safety regulation of the overall need. Overall need का मतलब है एक व्यापक जरूरत है टू रेगुलेट हॉस्पिटल्स। हॉस्पिटल्स को एक बड़े पैमाने पर रेगुलेट करने की ज़रूरत है, यानी कि हॉस्पिटल से जुड़ी हुई जो काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ हैं उन सभी फैसिलिटीज़ को देखा जाना चाहिए, उनमें से एक फैसिलिटी सेफ्टी रेगुलेशंस भी हैं। And states should use the recent deadly fires. Deadly का मतलब है घातक, और विभिन्न जो राज्य हैं उन्हें प्रयोग करना चाहिए, उन्हें किस चीज़ का प्रयोग करना चाहिए, should use the recently deadly fires, कि अभी हाल ही में ये जो भयानक आग की घटनाएं हुई हैं, इन आग की घटनाओं से सीखते हुए राज्यों को क्या करना चाहिए, एज द ओकेजन, राज्यों को इस अवसर का लाभ उठाना चाहिए, राज्यों को इस अवसर का प्रयोग करना चाहिए टू लॉन्च, कि भाई विभिन्न राज्य जो हैं लॉन्च करें, किस चीज़ को लॉन्च करें, मच डिलेड रिफॉर्म। रिफॉर्म का मतलब होता है सुधार, मच डिलेड का मतलब है जिनमें काफ़ी देरी हो गई है, तो राज्यों को हॉस्पिटल्स से संबंधित जो भी सुधार हो, जो भी सुधार जरूरत है उन सुधारों को करना चाहिए जो कि पहले से ही काफ़ी देर हो गए हैं ना, ये editorial बात करता है। और अभी हमारे सामने राज्यों के सामने अवसर भी है। क्या अवसर है? राज्यों के सामने अवसर है। अभी हाल ही में ये जो घटनाएं हुई है ना, आग की घटनाएं, इन घटनाओं को देखते हुए, इन घटनाओं को संज्ञान में लेते हुए विभिन्न राज्यों को ये जो हॉस्पिटल से जुड़ी हुई जो फैसिलिटीज़ होती हैं इनके तहत जो रिफॉर्म किए जाने चाहिए, जो सुधार किए जाने चाहिए, उन सुधारों को लॉन्च करना चाहिए। In the absence of safety systems, in the absence of safety, safety systems many died of fire and smoke inhalation, कि भाई ये जो सुरक्षा सिस्टम जो कि हॉस्पिटल्स में होना चाहिए, इनके अभाव के चलते, इन द एब्सेंस ऑफ का मतलब इनकी कमी के चलते, मैनी डाइड ऑफ फायर, कई लोग जो है आग से मर गए, एंड स्मोक इनहेलेशन, इनहेल का क्या मतलब होता है? इनहेल का मतलब होता है सांस लेना, और कई लोग जो है धुएं, धुएं को अंदर लिया, जब भाई आग लगी तो ये जो धुआं निकला, इस धुएं को जो है सांस के द्वारा ये धुआं उनके फेफड़ों में गया, तो इससे जो है काफ़ी लोगों की मृत्यु हो गई।
वाइल those who survived, और जबकि वे लोग जो कि बच गए, while those who survived had nothing but luck to count on, है ना, वे भाग्य के भरोसे बच गए। काउंट ऑन का मतलब होता है निर्भर होना, डिपेंड ऑन, है ना, काउंट ऑन का मतलब होता है डिपेंड, किसी चीज़ पर डिपेंड होना, किसी चीज़ पर निर्भर होना। यानी कि काफ़ी लोग जो है वे आग में मर गए, या फिर काफ़ी लोग जो है धुएँ को, जब उन्होंने सांस के माध्यम से धुएँ को अंदर लिया तो उसके चलते उनकी मृत्यु हो गई। और जो कुछ लोग बच गए वे बच गए भाग्य के भरोसे, है ना, वे भाग्य के निर्भर होने, ये मानो कि वे भाग्य पे डिपेंड होने के चक्कर में बच गए और कुछ नहीं था। एंड हु सर्वाइव, सर्वाइव का मतलब है बच जाना, है ना, had nothing but luck to count on, है ना, वे बस ये मानो कि भाग्य के भरोसे बच गए, भाग्य पे डिपेंड थे वे। This situation can not be allowed to continue. Editorial बात करता है कि इस तरह की सिचुएशन को हम अलाउ नहीं कर सकते कि इस सिचुएशन की, इस तरह की सिचुएशन जो है कंटिन्यू बनी रहे। The National Building Code of India, National Building Code of India, इसका मतलब है कि भारत में जो भी बिल्डिंग बनाई जाती हैं उन बिल्डिंग के बनाए जाने के लिए क्या है, कुछ नियम हैं, है ना, उन नियमों का पालन करना होता है। विथ एडिशनल फायर सेफ्टी, भाई क्या नियम है जब बिल्डिंग बनाई जाती है बड़ी बड़ी व्यापारिक स्तर पर, उनमें आग से संबंधित सुरक्षा के इंतजाम किए जाने चाहिए। With additional fire safety provisions का मतलब है प्रावधान फॉर हॉस्पिटल्स, कि भाई हॉस्पिटल्स के लिए ये प्रावधान किया गया है कि वहाँ पर क्या होना चाहिए कि उन, उन पर हॉस्पिटल्स में अतिरिक्त सुरक्षा के इंतजाम हॉस्पिटल्स को करने चाहिए। तो ये जो the national code of the national building code of India है, इज द बेसिस, बेसिस का मतलब है आधार, is the basis for hospital accreditation. Accreditation का मतलब होता है मान्यता सिस्टम्स, कि भाई किसी भी हॉस्पिटल को मान्यता तब दी जाती है जब उस हॉस्पिटल में ये चेक कर लिया जाता है कि क्या hospital national building code of India के जो प्रावधान हैं उन प्रावधानों का पालन करता है, है ना, is the basis for hospital accreditation, तभी जाके उसको मान्यता दी जाती है, है ना। But these should be made mandatory and, लेकिन एडिटोरियल बात करता है कि भाई ये जो national building code of India से जुड़े हुए जो भी प्रावधान है ना, छोटे-छोटे जो भी प्रावधान है और ख़ास करके आग से, फायर सेफ्टी से जुड़े हुए जो प्रावधान है, इन सभी प्रावधानों को बिल्कुल मैंडेटरी बनाया जाना चाहिए। मैंडेटरी का मतलब है बहुत ही ज़्यादा अर्जेंट, कंपलसरी, है ना, मैंडेटरी का मतलब है कि ये अनिवार्य है। एंड एनफोर्स्ड, एनफोर्स का मतलब है लागू करना इन ऑल स्टेट्स, और जिन स्टेट्स में ये प्रावधान पूरी तरीके से लागू नहीं है उन स्टेट्स में भी इन प्रावधानों को पूरी तरीके से लागू किया जाना चाहिए। If smoke alarms and sprinkler system, if smoke alarms and sprinkler system along with local fire fighting aids are available, editorial बात करता है कि हमारे पास सिस्टम हो, कैसे सिस्टम हो कि जैसे ही कहीं भी धुआं उठता है, जैसे कि ये बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं इनमें कहीं भी धुआं दिखाई देता है तो उसके लिए अलार्म हो हमारे पास, है ना। इफ़ स्मोक अलार्म कि एक ऐसा सिस्टम हो कि कहीं भी धुआं धुआं दिखाई दिया तो तुरंत तुरंत जो है लोग बागों जो है एक अलार्म घंटी हो या फिर एक अलार्म सिस्टम हो पूरा की पूरा। स्प्रिंकलर सिस्टम, स्प्रिंकलर सिस्टम का मतलब है छिड़काव, कि भाई जैसे कहीं भी धुआं उठा या कहीं भी आग उठी तो उसको छिड़काव के माध्यम से बुझाया जा सके। इसके साथ ही साथ लोकल फायर फाइटिंग एड्स, यहाँ पे एड्स का मतलब है सपोर्ट, है ना, सहायता। इसके साथ ही साथ क्षेत्रीय आग बुझाने वाली जो है सहायता, ये अगर उपलब्ध होती है हमारे पास, smoke alarm system, sprinkler system, इसके अलावा लोकल फायर फाइटिंग एड्स, ये अगर हमारे पास उपलब्ध है होती हैं तो loss of life can be eliminate. Eliminate का मतलब है समाप्त करना। तो ये जो जीवन का नुकसान है इसको एलिमिनेट कर किया जा सकता है, इसको समाप्त किया जा सकता है, इसको हटाया जा सकता है, यानी कि जो जान का नुकसान होता है उस नुकसान से बचा जा सकता है। All patients should also be covered by substantial life insurance. Substantial का मतलब होता है काफ़ी, सब्सटेंशियल का मतलब होता है अच्छी खासी मात्रा में। ऑल पेशेंट्स कि भाई हॉस्पिटल्स में जो भी पेशेंट्स होते हैं उनको पर्याप्त मात्रा में उनका जो है लाइफ इंश्योरेंस होना चाहिए, है ना, उनको लाइफ इंश्योरेंस दिया जाना चाहिए ना, उनको जो है लाइफ इंश्योरेंस कवर किया जाना चाहिए। आगे देखते हैं, Evacuation systems for ICU patients. Evacuation क्या मतलब होता है इवैक्यूएशन का? इवैक्यूएशन का मतलब होता है खाली कराना। जैसे कि आग लग गई तो तुरंत जो है पेशेंट्स को खाली कराया जा सके उस कमरे में से ना, उसको बोलते हैं evacuation. Evacuation systems for ICU patients, यानी कि वे पेशेंट्स जो आईसीयू में होते हैं उनके लिए जल्द से जल्द उनको जो है बाहर निकाला जा सके, ऐसा एक सिस्टम होना चाहिए। Evacuation systems for ICU patients need to be part of the building design, कि हॉस्पिटल की जो बिल्डिंग डिज़ाइन की जाती है उसका एक हिस्सा होना चाहिए। क्या होना चाहिए उसका एक हिस्सा? कि हॉस्पिटल को निर्मित करते वक्त आईसीयू में एक इवैक्यूएशन सिस्टम्स भी रखा जाए। ऑफन, अक्सर hospital buildings are regularised for unapproved constructions. Unapproved constructions, unapproved का मतलब है जिसको कि जो है एक तरीके से सर्टिफिकेट न दिया गया हो ना। कंस्ट्रक्शन का मतलब है निर्माण। By state governments acting thoughtlessly, कि विभिन्न जो राज्य सरकारें होती हैं वे विचार विमर्श किए बिना, थॉटलेसली का मतलब है बिना विचारे, कि विभिन्न राज्य सरकारें क्या करती है बिना विचारे कई ऐसे हॉस्पिटल्स बिल्डिंग्स को जो है नियमित कर देती हैं, कई ऐसी हॉस्पिटल बिल्डिंग्स को राज्य सरकार मान्यता दे देती हैं जिन बिल्डिंग को सर्टिफिकेट नहीं मिला होता है ना। अनअप्रूव्ड कंस्ट्रक्शन, अनअप्रूव्ड कंस्ट्रक्शन का मतलब है कि ऐसा निर्माण जिसे सर्टिफिकेट नहीं मिला है, है ना, जिसे अप्रूवल नहीं मिला है। तो कई हॉस्पिटल हॉस्पिटल बिल्डिंग्स ऐसी होती हैं जिनको कि सर्टिफिकेट नहीं दिया गया होता है, लेकिन फिर भी विभिन्न राज्य सरकारें बिना सोचे विचारे इन हॉस्पिटल्स को इन बिल्डिंग्स को ऑपरेट करने की अनुमति दे देती हैं। Schemes introduced to regularise building violations are clearly anti social in character. Editorial क्या बात करता है कि ऐसी योजनाएं जो कि इंट्रोड्यूस की जाती हैं, जिनको कि लाया जाता है to regularise building violations, to regularise है ना, तो एडिटोरियल बात करता है कि ये जो विभिन्न राज्य सरकारें हैं, कई बिल्डिंग्स है ना, ऐसी बिल्डिंग्स है ना, बिल्डिंग्स बिल्डिंग्स ऐसी बिल्डिंग्स जो जिनको कि सर्टिफिकेट नहीं मिला है ना, तो उनके उन, उन बिल्डिंग्स के लिए कहा गया है schemes introduced to regularise building violations are clearly anti social in corrections है ना। तो इस प्रकार की इस प्रकार की बिल्डिंग जो कि वॉयलेशंस का मतलब होता है उल्लंघन है ना, are clearly anti social in character. तो इस तरह से ये जो बिल्डिंग्स हैं, विभिन्न बिल्डिंग्स हैं जो कि एक तरीके से सुरक्षा से संबंधित जो प्रावधान है इनका उल्लंघन करती हैं और ऐसी बिल्डिंग्स को आप क्या करते हो, मान्यता दे देते हो, तो यह एक तरीके से समाज विरोधी काम है, एंटी सोशल इन करेक्टर है ना, ये जो काम है ये समाज विरोधी काम है। The many fires in institutional buildings and their terrible toll, the many fires in institutional building, कि विभिन्न संस्थाओं से जुड़ी हुई जो बिल्डिंग्स हैं उनमें ये जो आग लगने की घटनाएं होती हैं, एंड देयर टेरिबल, टेरिबल का मतलब है भयानक, टॉल का मतलब है मरने वालों की संख्या, and their terrible toll should lead, lead यहाँ पे शुड लीड टू का मतलब है कारण बनना। तो ये जो जो है विभिन्न बिल्डिंग्स में ये जो आग की घटनाएं हमें देखने को मिलती हैं, इसके अलावा भयानक लोगों की जो मौतें हमें देखने को मिलती हैं, यह कारण बनना चाहिए, शुड लीड टू यह कारण बनना चाहिए a full inspection of all such facilities for safety. किस चीज़ का कारण बनना चाहिए कि एक पूरी जांच हो, ए फुल इंस्पेक्शन किस चीज़ की जांच हो, of such facilities for safety, कि इन विभिन्न बिल्डिंग्स में सेफ्टी के लिए जो भी फैसिलिटीज़ हैं इन सभी फैसिलिटीज़ की पूरी तरीके से जांच हो। With civil society, civil society का मतलब है कि समाज को लेकर चिंतित लोग, उनको कहा गया है सिविल सोसाइटी के लोग। With civil society keep up, keep up का मतलब है मेंटेन करना किसी चीज़ को, keeping up the pressure on governments to act, कि कि सिविल सोसाइटी से जुड़े हुए जो लोग हैं उनको बनाए रखना चाहिए। क्या बनाए रखना चाहिए? दबाव बनाए रखना चाहिए विभिन्न सरकार, चाहे वे राज्य सरकारें हों चाहे केंद्र सरकारें हों, उनके ऊपर सिविल सोसाइटी को दबाव बना के रखना चाहिए कि सरकार जो है विभिन्न बिल्डिंग्स को लेकर और विभिन्न बिल्डिंग्स की सेफ्टी को लेकर बहुत ही सतर्क रहें और किसी भी तरह की लापरवाही न दिखाएं।